मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel. इस कहानी को पूरा सुने, अंत तक सुने, अपना कमेंट छोड़ें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। निहाल को बचपन से एक अलग तरह का आकर्षण रहा है नाई को लेकर। वो अक्सर नाई की दुकान पे जब भी जाता तो कोहनी निकाल के ही बैठता था, ताकि कैसे भी करके नाई उसको छू जाए। वो था तो छोटा, पर उसका दिमाग उसकी उम्र से काफ़ी बड़ा था। वो हमेशा नाई के ही सपने देखा करता था और उसके मोहल्ले में एक नाई था, प्रवीण नाम का, जो उसे बेहद पसंद था। वो छोटे से लेकर बड़े होने तक सिर्फ उसी के पास जाता था और वो उसे बेहद पसंद भी करता था। और भी मर्द थे आसपास मोहल्ले में, पर निहाल को तो प्रवीण नाई ही बेहद पसंद था। बचपन में जब वो उसके पास जाता था बाल कटवाने, तो हमेशा मुंह में लॉलीपॉप लेके ही बाल कटवाता था। नाई को भी अच्छा लगता था। वो सोचता था कितना सीधा बच्चा है, जो बोलो जैसे बोलो वैसे ही करता है, कभी आनाकानी नहीं करता और कभी कोई शैतानी नहीं करता। निहाल धीरे धीरे बड़ा हो रहा था और उसकी इच्छाएं भी बढ़ रही थीं। वो आठवीं में आ चुका था और उसके शरीर में बदलाव होना शुरू हो गए थे, जिनकी जानकारी उसे पड़ोस में रहने वाले लड़के से मिल जाती थी, क्योंकि वो लड़का उसका जिगरी दोस्त था। उम्र में तो वो निहाल से सात साल बड़ा था, पर निहाल और उसकी बहुत ज़्यादा जमती थी। निहाल उसको भी पसंद करता था, पर वो पूरा स्ट्रेट था। निहाल ने उसको पटाने के भी मौके नहीं छोड़े। वो उसे हमेशा हिंट देता था जब भी मौका मिलता था, पर वो कभी ध्यान ही नहीं देता था, क्योंकि वो लड़कों की तरफ आकर्षित नहीं था। निहाल ही लड़कों की तरफ आकर्षित होता था। निहाल अब बड़ा हो चुका था। वो हर पंद्रह दिन में नाई के पास जाने लगा था और जब भी नाई किसी से कोई बात करता तो निहाल बीच में कूद पड़ता उसका हिस्सा बनने के लिए। निहाल ऐसे दिखाना चाहता था कि जैसे अब वो बच्चा नहीं रहा और उसे अब सब कुछ मालूम है। एक रोज़ निहाल ऐसे ही उसकी दुकान पे जाके बैठ गया। उसने पूछा, बाल कटाने हैं क्या? तो निहाल ने कहा, नहीं, अभी नहीं।
तो फिर नाई बोला, कुछ काम है क्या? किसी काम से आए हो? निहाल बोला, क्यों? काम से ही आ सकता हूँ क्या तुम्हारे पास? ऐसे नहीं आ सकता। प्रवीण बोला, अरे नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था, ऐसे भी आ सकते हो, तुम्हें मना थोड़ी है, तुम्हारी ही दुकान है, जब चाहे तब आ जाओ। निहाल ने पूछा, क्या करने वाले हो? तो वो बोला, अब तो दोपहर हो चली है, ग्राहक भी नहीं आएंगे, तो शटर गिरा के थोड़ी देर आराम करूँगा। इस पर निहाल बोला, तो गिराओ ना शटर। नाई बोला, अभी तो तुम बैठे हो ना, तो कैसे गिरा दूं? निहाल ने कहा, मैं कोई लड़की थोड़ी हूँ जो तुम मुझे अंदर नहीं रख सकते दुकान के। निहाल ने उससे जिद की शटर गिराने की, तो उसने शटर गिरा दिया और फिर उसने कुर्सियां आगे खिसकाईं, झाड़ू लगाई, सारे बाल हटाए और फिर ज़मीन पे चटाई बिछाई और नाई ज़मीन पे लेट गया। निहाल भी मौका पाके फट से उसकी बगल में आके सट के लेट गया उससे। नाई बोला, अरे क्या कर रहे हो? निहाल ने कहा, अभी तो कुछ नहीं किया, सिर्फ लेटा ही तो हूँ तुम्हारे पास। नाई कुछ नहीं बोला, उसने आंखें बंद कर ली, पर निहाल को तो नींद ही नहीं थी। उसने अपना हाथ नाई के सीने पर रखा और उसकी तरफ आगे बढ़ा। अचानक नाई ने आंखें खोली। तब तक निहाल को जो करना था वो कर चुका था। उसने अपने होंठ नाई के होंठों से सटा दिए। नाई घबरा गया, घबराकर दूर हटा और बोला, ये क्या कर रहे हो तुम? निहाल भी थोड़ा डर गया। नाई बोला, तुम पागल हो गए हो क्या? ये सब क्या है? निहाल ने कहा, मैं तो बस आपको प्यार कर रहा था। नाई ने बोला, क्यों? मैंने कहा था क्या? निहाल बोला, नहीं, पर मेरा मन कर रहा था, कब से मैं आपको प्यार करना चाहता था, तो मैंने आपको किस कर लिया। नाई ने तुरंत शटर खोल दिया और निहाल से बोला, तुम अपने घर जाओ। निहाल को गुस्सा आ गया और वो अपने घर आ गया, पर फिर वो खुद ही सोचने लगा कि उसकी गलती क्या हुई, क्योंकि उसे तो वो नाई बचपन से ही पसंद है, फिर क्यों उसने निहाल को पसंद नहीं किया। निहाल ये सब सोचते सोचते अचानक उस किस के बारे में सोचने लगा, जब उसने नाई के होठों को अपने होठों में भर लिया और उसके होठों को चूमने लगा, जिनमें से अभी भी छोले चावल की महक आ रही थी, पर यह महक उसको रोक ना सकी और उसने उसके होंठ चख लिए।
पर अब निहाल का खुद के जज्बातों पे काबू कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। उसकी साँसें ऊपर नीचे चल रही थीं, जैसे मानो वो घबराया हुआ हो। तो निहाल बाथरूम चला गया। थोड़ी देर में वो बाहर आया और सोचने लगा कि कैसे उस नाई को पाऊँ, क्योंकि वो उसे बेहद पसंद करता है। नाई को अपनी कमी महसूस कराने के लिए निहाल ने सोचा, क्यों ना वो उसकी दुकान पे जाना बंद कर दे, इससे नाई को फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। निहाल ने उसकी दुकान पर जाना बंद कर दिया, पर नाई ने उसको कभी भी नहीं टोका। दो साल निकल चुके थे। निहाल अब सोलह का हो चुका था। उसकी दाढ़ी भी अच्छी तरह से आ गई थी। उसने सोचा, क्यों ना परवीन नाई के पास चला जाए। वो उसकी दुकान तक तो गया, पर उसकी दुकान के बाहर खड़ा होकर उसे देखता रहा। उसे देख परवीन नाई बाहर आया और बोला, क्या हो रहा है, अंदर आओ। वो बस नाई को देखता रहा। उसने सफ़ेद बनियान और बॉक्सर पहन रखे थे, जिसमें वो लोगों की हमेशा कटिंग करता था। निहाल उससे कुछ बोलता, उससे पहले ही वो वापस दुकान के अंदर चला गया और कटिंग करने लगा। निहाल को समझ में आया कि शायद परवीन को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। निहाल ने वापस से उसकी दुकान पर जाना शुरू कर दिया। वो निहाल को देख के खुश हो गया था। इस बार निहाल ने ठान लिया था कि वो नाई को अपना दीवाना बना के ही छोड़ेगा। उसने कटिंग कराने से पहले अपनी शर्ट उतार दी ताकि उसमें बाल ना जाएं और ऐसे ही कुर्सी पे बैठ गया। निहाल को ऐसा देख नाई के दिल में कुछ कुछ होने लगा और बाल काटते समय निहाल की कोहनी से कुछ टकराया। निहाल ने नाई की तरफ देखा और मुस्कुरा दिया, तो वो भी मुस्कुरा दिया। धीरे धीरे अब दोनों के बीच में फिर से दोस्ती हो रही थी। वैसे तो उम्र का बहुत बड़ा फासला था दोनों में, पर निहाल का क्रश तो बचपन से सिर्फ वही था। गुजरते वक्त में दोनों की दोस्ती काफ़ी गहरा चुकी थी और निहाल को नाई बेहद पसंद आ चुका था। वो निहाल के दिल में अपने लिए एक अलग जगह बना चुका था। निहाल अब कॉलेज जाने लगा था। वो बड़ा हो चुका था और उसे देख मोहल्ले की लड़कियां और लड़के आहें भरते थे। निहाल जिम भी जाता था तो उसकी बॉडी भी बहुत अच्छी बन गई थी, लेकिन अभी भी उसे अपने बगल के बाल काटने में डर लगता था। एक रोज़ उसने देखा परवीन नाई बालों की कटिंग के साथ लोगों के बगल के बाल भी साफ कर देता है, तो उसने परवीन से अपनी भी बगल के बाल साफ करने को कहा।
परवीन ने उसकी बगल के बाल साफ तो किए, पर परवीन को निहाल की खुशबू पसंद आ गई। जब निहाल ने परवीन को रुपए दिए कटिंग के बाद, तो परवीन नाई ने निहाल के हाथ को छूते हुए उसको आंख मारी। निहाल खुश हो गया कि आखिर परवीन भी उसे पसंद करने लगा। निहाल एक रोज़ हमेशा की तरह दोपहर में चला गया। परवीन शटर लगा रहा था। निहाल भी दुकान के अंदर धड़धड़ा के घुस गया और बोला, अब तो कोई दिक्कत नहीं ना? परवीन मुस्कुराया और बोला, अब नहीं, क्योंकि तुम अब बच्चे नहीं रहे। निहाल ने परवीन को कस के अपनी बाहों में जकड़ लिया और बोला, मैं तुमसे बेहद प्यार करता हूँ। बचपन से लेकर आज तक अगर मैंने किसी एक आदमी को चाहा है तो वो सिर्फ तुम हो। परवीन नाई भी बोला, तुम भी मुझे बहुत पसंद हो। दोनों एक दूजे की आंखों में देखते हुए एक दूजे के इतने करीब आए, होठों से होठ मिले और दोनों एक दूजे में खोते गए। दोनों एक दूजे को बेतहाशा चूम रहे थे। फिर दोनों ने दुकान में पड़े सोफे पर लेटना उचित समझा और शाम तक एक दूजे को प्यार करते रहे और उसके बाद से दोनों का रिश्ता यूं ही कायम है। दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं, पर वो जानते हैं कि ये सोसाइटी उन्हें चैन से जीने नहीं देगी, इसलिए छिप छिप के वे साथ में वक्त गुजारते हैं, मूवी देखते हैं, कभी-कभी होटल में रूम में मिलते हैं, कभी साथ में बाहर खाने जाते हैं। दुनिया के सामने तो वो दोस्त हैं, पर अकेले में वो एक दूसरे के आलिंगन में खो जाते हैं। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और हाँ दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाओ।